नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग यूपी ट्रिपल एस सी यानी कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित PET EXAM 2022 के लिए घटना चक्र टोह सीरीज का जो है तीसरा सेट हम लोग हल करेंगे। इसके पहले दो सेट हल कराया जा चुका है, तो जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि इस वीडियो में हम लोग केवल सामान्य अध्ययन यानी कि जीएस के जो 30 प्रश्न पूछे जाते हैं उसको जो है हल कर रहे हैं और ये आपका टोह सीरीज का जो है तीसरा सेट है। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो आइए देखते हैं। तो पहला प्रश्न जो आज का है वह है, बिंदुसार किसका पुत्र था? चार विकल्प है आपके सामने, अशोक का, अकबर का या चंद्रगुप्त मौर्य या फिर शिवाजी का। तो आप सबको पता होगा बिंदुसार जो है वह चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था। यदि बिंदुसार का शासनकाल देखा जाए तो दो सौ अंठानवे से लेकर के दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व तक जो है बिंदुसार का शासनकाल रहा और ये भारत का दूसरा मौर्य सम्राट था बिंदुसार, और वह चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र एवं अशोक का यह पिता था बिंदुसार। बिंदुसार जो है वह अशोक का पिता था। तो यहाँ पे याद रखिएगा सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और एक प्रश्न जो पूछा जाता है कि मौर्य सम्राट का अंतिम शासक कौन था? मौर्य सम्राट का अंतिम शासक कौन था? तो वह था बृहद्रथ। बृहद्रथ जो है ये मौर्य सम्राट का अंतिम शासक था। अगला प्रश्न देखते हैं, त्रिपिटक यह किसकी पवित्र पुस्तकें हैं? तो त्रिपिटक जो है ये बौद्ध धर्म की पवित्र पुस्तकें हैं। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। बुद्ध की मृत्यु के बाद जो है उनकी शिक्षाओं को संकलित कर तीन भागों में बांटा गया था और इन्हीं को हम त्रिपिटक कहते हैं। एक पहला जो है इस पे है विनय पिटक। पहला पिटक क्या है? विनय पिटक, जिसमें संघ संबंधी नियम तथा आचार और शिक्षाएं का वर्णन है इसमें। उसके बाद दूसरा जो है वह आपका है सुत्त पिटक। दूसरा है आपका सुत्त पिटक। सुत्त पिटक में है कि धार्मिक सिद्धांतों का वर्णन इसमें किया गया। और तीसरा जो है वह अभिधम्म पिटक। तीसरा है आपका अभिधम्म पिटक, और अभिधम्म पिटक ये दार्शनिक सिद्धांतों का वर्णन इसमें किया गया है। तो त्रिपिटक तीन है, विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक, तीनों आप याद रख सकते हैं। तो त्रिपिटक किस धर्म से संबंधित है? तो बौद्ध धर्म से। यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तीसरा प्रश्न, पाल साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था?
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पाल वंश का जो प्रथम शासक था वह था गोपाल। ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। वह जो है यानी कि गोपाल जो है ये बौद्ध मतानुयायी था और नालंदा में उसने एक विहार का निर्माण करवाया था। और इन गोपाल ने यदि देखा जाए तो शासन कब से कब तक किया तो 750 से लेकर के 770 ईस्वी तक जो है इसका शासन काल रहा था। और एक प्रश्न पूछा था नालंदा में यानी कि नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण किसने करवाया था तो वह धर्मपाल ने करवाया था। ये प्रश्न जो है पूछा गया, नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण किस शासक ने करवाया था तो धर्मपाल ने करवाया था। अगला प्रश्न आपका, भारत पर शासन करने वाला पहला मुस्लिम राजवंश कौन था? तो भारत पर शासन करने वाला पहला मुस्लिम राजवंश था गुलाम वंश, गुलाम राजवंश। बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। और गुलाम वंश का देखा जाए शासनकाल तो ये आपका 1206 से लेकर के 1290 ईस्वी तक जो है गुलाम वंश का शासनकाल रहा था। गुलाम वंश के बाद आया था आपका खिलजी वंश, खिलजी वंश के बाद आया तुगलक वंश, उसके बाद सैयद वंश आया, फिर लास्ट में लोधी वंश। यानी दिल्ली सल्तनत में देखा जाए तो अंतिम वंश कौन था तो लोधी वंश, और अंतिम शासक कौन था तो इब्राहिम लोधी था। फिर बाद में उसके बाद आया आपका मुगल राजवंश। तो ये क्रम भी पूछा जाता है कभी कभी, दिल्ली सल्तनत का क्रम याद रखिएगा। पहले गुलाम वंश, गुलाम के बाद खिलजी आए, खिलजी के बाद तुगलक, तुगलक के बाद सैयद, उसके बाद लोधी वंश। अगला प्रश्न देखते हैं, शिवाजी महाराज के शासनकाल में मंत्रिपरिषद को किस नाम से जाना जाता था? तो मंत्रिपरिषद को अष्ट प्रधान के नाम से जाना जाता था। शिवाजी महाराज के शासनकाल में पूछा गया, यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अष्ट प्रधान जो होता है वही आठ मंत्रियों को जो है इसमें नियुक्त किया जाता था, जिसमें पेशवा होते थे, अमात्य होते थे, मंत्री, सचिव, सुमंत, सेनापति, पंडित राव और न्यायाधीश इसमें शामिल थे अष्टप्रधान में। ये शिवाजी के राज्य प्रशासन में सचिवों की भांति ही कार्य करते थे। तो अष्टप्रधान किससे संबंधित है? तो मराठा से संबंधित है और मराठा शिवाजी महाराज से संबंधित है। अगला प्रश्न है, प्रार्थना समाज के संस्थापक निम्नलिखित में से कौन थे? तो प्रार्थना समाज के संस्थापक आत्माराम पांडुरंग, यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। प्रार्थना समाज की स्थापना पूछा जाए तो अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में बम्बई में आचार्य केशव चंद्र सेन की प्रेरणा से आत्माराम पांडुरंग द्वारा की गई थी। किसकी प्रेरणा से पूछा जाए तो केशव चंद्र सेन की प्रेरणा से किसके द्वारा किया गया तो आत्माराम, आत्माराम पांडुरंग के द्वारा प्रार्थना समाज की स्थापना की गई थी। बाद में इसमें जो है राजा राममोहन राय भी जुड़े।
अगला प्रश्न है आपका, काकोरी षड्यंत्र मामला किस वर्ष में हुआ था? तो ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे काकोरी षड्यंत्र मामला जो है आपका 9 अगस्त 1925 को हुआ। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, केवल सन दिया गया तो डेट भी याद रखिएगा, कभी कभी डेट भी पूछ लेता है साथ में। तो 9 अगस्त 1925 को उत्तर रेलवे के लखनऊ सहारनपुर संभाग के काकोरी नामक स्थान पर eight down Saharanpur Lucknow passenger train पर जो है डकैती डालकर सरकारी खजाना जो है लूटा गया था। और यह घटना काकोरी कांड, अब इसका नाम जो है बदल दिया गया है काकोरी कांड का, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया गया है इसका नाम अब। तो काकोरी ट्रेन एक्शन के नाम से यह प्रसिद्ध है। और इस कांड में करीब देखा जाए तो उनतीस उनतीस क्रांतिकारियों को गिरफ्तार किया गया था, जिसमें रामप्रसाद बिस्मिल थे, अशफाकुल्ला खां थे, रोशन लाल तथा राजेंद्र लाहिड़ी को फांसी हुई थी। और इससे जो है चंद्रशेखर आज़ाद जो है इस कांड से जो है फरार हो गए थे। तो यहाँ पे सन पूछा गया है काकोरी षड्यंत्र, और इसका नाम है काकोरी ट्रेन एक्शन, कब हुआ था? तो 9 अगस्त 1925 को। अगला प्रश्न है, सुभाष चंद्र बोस ने निम्नलिखित में से किस पार्टी की स्थापना की थी? तो पिछला वीडियो में आपको बताया गया था सुभाष चंद्र बोस द्वारा उन्नीस सौ उनतालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना जो है की गई थी। और देखा जाए तो वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी संकट के बाद कांग्रेस की अध्यक्षता से त्यागपत्र देने के पश्चात सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, सन याद रखिएगा कब हुआ था स्थापना, तो उन्नीस सौ उनतालीस में। नौवां प्रश्न देखते हैं, वह कौन सा अधिनियम था जिसने भारत में सत्ता ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश क्राउन में स्थानांतरित की थी? तो ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो वह है भारत सरकार अधिनियम अट्ठारह सौ अंठावन। ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। भारत सरकार अधिनियम अट्ठारह सौ अंठावन के द्वारा भारतीय प्रशासन का नियंत्रण ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से छीन करके अब ब्रिटिश क्राउन को स्थानांतरित कर दिया गया था और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल के समस्त अधिकार अब जो है भारत सचिव को सौंप दिए गए थे। यानी कि जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी तो जो है आपका उसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होते थे और बोर्ड ऑफ कंट्रोल होते थे, लेकिन जब जो है ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से अधिकार को छीन कर जो है आपका ब्रिटिश क्राउन को सौंपा गया, तब जो है भारत सचिव के नाम से जो है एक अधिकारी की नियुक्ति की गई, जो कि जो कंपनी के सारे कार्यभार वही देखते थे। और ये कब हुआ था, क्यों हुआ था, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पश्चात ये हुआ था। पहले जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले जो गवर्नर जनरल होते थे, गवर्नर जनरल, अब जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद से यानी कि अठारह सौ अंठावन के बाद से वह वायसराय कहलाए जाने लगे। यानी कि जब सत्ता ब्रिटिश क्राउन को सौंपा गया तब वायसराय नियुक्त किया गया, उसके पहले जो है गवर्नर जनरल होते थे। तो यहीं पे पूछा गया है आपसे कि किस अधिनियम के तहत जो है सौंपा गया था ब्रिटिश क्राउन को, तो भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन के तहत।
अगला प्रश्न है आपका, स्वराज पार्टी के निर्माण में मोतीलाल नेहरू के साथ निम्न में से किसकी प्रमुख भूमिका थी? तो स्वराज पार्टी से भी प्रश्न जो है बनता है हमेशा, याद रखिएगा। यहाँ पे आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। मोतीलाल नेहरू के साथ जो है चितरंजन दास भी थे, जिन्हें सी आर दास के नाम से भी जाना जाता था। तो इसकी स्थापना देखा जाए स्वराज पार्टी की तो 1923 ईस्वी में क्यों हुआ था? तो असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद स्वराज पार्टी का गठन जनवरी 1923 ईस्वी में सी आर दास यानी कि चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू द्वारा किया गया था। सी आर दास जो है यानी कि चितरंजन दास इसके अध्यक्ष यानी कि स्वराज पार्टी के अध्यक्ष थे और मोतीलाल नेहरू इसके जो है महासचिव थे। महासचिव पूछा कौन थे? तो मोतीलाल नेहरू थे। स्थापना कब हुई थी? तो 1923 ईस्वी में। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ग्यारहवां प्रश्न, भारत में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये कई बार पूछा गया जो है यूपी पीसीएस से लेकर के यूपी ट्रिपल एस सी के विभिन्न परीक्षाओं में ये प्रश्न जो है पूछा गया है। तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन से हो जाएगा शांत घाटी में। शांत घाटी कहाँ है? तो आपका यह केरल में है, केरल में है शांत घाटी और यह भारत का सर्वाधिक जैव विविधता वाला जो है स्थल है। यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका, कहाँ पर भागीरथी और अलकनंदा मिलकर गंगा बन जाती हैं? यानी कि भागीरथी नदी और अलकनंदा नदी कहाँ पर मिलकर जो है वो गंगा नदी के नाम से जानी जाती हैं? तो आप सबको पता होगा, यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, देवप्रयाग। भागीरथी एवं अलकनंदा नदी का सम्मिलित नाम ही क्या है? गंगा है। ये दोनों नदियाँ उत्तराखंड के देवप्रयाग नामक स्थान पर मिलती हैं और यहीं से इनका जो सम्मिलित नाम है वो गंगा हो जाता है। तो जहाँ पे मिलती हैं उस स्थान का नाम है देवप्रयाग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा ग्रह सबसे ज़्यादा चमकीला है? तो सबसे ज़्यादा चमकीला जो ग्रह है वह है शुक्र। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। शुक्र ग्रह ये सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह है। इसे भोर का तारा एवं सांझ का तारा भी कहा जाता है। और एक और प्रश्न बनता है कि कौन से ग्रह के कोई भी उपग्रह नहीं है? तो बुध और शुक्र दो ऐसे ग्रह हैं जिनके कोई भी उपग्रह नहीं है। सर्वाधिक उपग्रह जो है किस ग्रह के हैं? तो शनि के हैं। शनि के उपग्रहों की संख्या देखा जाए तो 82 है। उसके बाद दूसरे नंबर पे है बृहस्पति, 67 के करीब जो है उपग्रह हैं। और पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है चंद्रमा, आपको पता ही होगा। मंगल ग्रह के दो उपग्रह हैं, एक का नाम है फोबोस और दूसरे का नाम है डीमोस। तो मंगल ग्रह के जो है दो उपग्रह हैं, फोबोस और डीमोस। सर्वाधिक उपग्रह किसके हैं? तो शनि के हैं। बुध और शुक्र दो ऐसे ग्रह हैं जिनके कोई भी उपग्रह नहीं है। तो सर्वाधिक चमकीला यहाँ पे पूछा गया, शुक्र सही होगा, बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दुनिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है?
तो विश्व में पूछा गया विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील वह है लेक सुपीरियर। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील सुपीरियर झील है। और विश्व की सबसे बड़ी झील यदि केवल पूछा जाए, न कि ताजे पानी की, केवल बड़ी झील जब पूछा जाएगा विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है, तो हो जाएगा आपका कैस्पियन सागर। विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सा है, तो कैस्पियन सागर होगा। लेकिन यहाँ पे पूछा गया विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील, तो लेक सुपीरियर है। और जो कैस्पियन सागर है ये आपका खारे पानी की झील है। कैस्पियन सागर ये आपका खारे पानी की झील है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सॉरी, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोट चोटी पूछा गया है। तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी आपको पता ही होगा अनाईमुडी है। अनाईमुडी, इसकी ऊंचाई देखा जाए तो छब्बीस सौ पंचानवे मीटर है अनाईमुडी की ऊंचाई। और ये आपका अन्नामलाई पहाड़ी पे है। अन्नामलाई पहाड़ी पे है, जो कि अन्नामलाई पहाड़ी किस राज्य में है, तो केरल में है। और इसी पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुडी, जिसका ऊंचाई है छब्बीस सौ पंचानवे मीटर। और दोदाबेट्टा जो यहाँ पे दिया गया है बी ऑप्शन में आप देख सकते हैं, ये नीलगिरी, जो नीलगिरी पहाड़ी है, नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी है दोदाबेट्टा। और इसकी ऊंचाई देखा जाए तो छब्बीस सौ सैंतीस मीटर है। छब्बीस सौ सैंतीस मीटर जो है दोदाबेट्टा की ऊंचाई है। तो ये दूसरी सबसे ऊंची चोटी है दक्षिण भारत की, और सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ शब्द किसने प्रस्तावित किया था? तो ये प्रस्तावित किए थे राज कृष्णा। बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ पद यह भारतीय अर्थशास्त्री राजकृष्णा की देन है, जो कि भारतीय अर्थव्यवस्था यानी कि जीडीपी की ये निम्नतम वृद्धि दर से यह संबंधित थी, हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ। तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के कृषि क्षेत्र में सामान्यतः किस प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है? कृषि क्षेत्र में पूछा गया किस प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है, तो इसमें प्रच्छन्न बेरोजगारी, कई बार ये भी प्रश्न जो है पूछा गया, थोड़ा सा इसमें बदलाव किया गया। भारत में कृषि के क्षेत्र में देखा जाए तो सामान्यतः बड़ी मात्रा में प्रच्छन्न बेरोजगारी पाई जाती है, जो कि किसानों में गरीबी के प्रमुख कारणों में से एक है यह। तो यहाँ पे जो है सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अठारहवां प्रश्न है, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो ये दोनों ही वीडियो में बताया गया, पहले पार्ट में, दूसरे पार्ट में, दोनों पार्ट में जो बताया गया हरित क्रांति से संबंधित प्रश्न। तो याद रखिएगा काफ़ी महत्वपूर्ण, हमेशा प्रश्न बनते हैं हरित क्रांति से। तो M S Swaminathan, doctor M S Swaminathan को भारत में हरित क्रांति का जनक जो है कहा जाता है। और विश्व में यदि पूछा जाए हरित क्रांति के जनक कौन कहलाते हैं, तो नॉर्मन बोरलाग, ये विश्व में हरित क्रांति के जनक इनको कहा जाता है और भारत में जो है डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन कहे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? तो श्वेत क्रांति आपको पता ही होगा, दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, वित्तीय वर्ष 2022-23 में राजकोषीय घाटे का अनुमान क्या है? तो ये करेंट में अभी सुबह का जो करेंट आपको दिया गया है उसमें ये क्वेश्चन था, तो याद रख सकते हैं आप जो है ये देखे होंगे तो आप लोग इसको सही कर लेंगे। तो यहाँ पे जो सही हो जाएगा आपका डी ऑप्शन सही होगा, जीडीपी का छः दशमलव चार प्रतिशत। ये देखा जाए वित्तीय वर्ष 2022-23 में राजकोषीय घाटा वह जीडीपी का छः दशमलव चार प्रतिशत जो है रहने का अनुमान व्यक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, संविधान के तिहत्तरवें संशोधन के द्वारा पंचायतों को निर्दिष्ट किए जाने वाले कार्य निम्नलिखित में वर्णित हैं। किसमें वर्णित हैं पूछा गया है। तो ये वर्णित है ग्यारहवीं सूची में। सूची पूछा गया तो ग्यारहवीं सूची में पंचायतों का वर्णन किया गया। वो आपका तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में इसे जो है जोड़ा गया था। और भाग पूछा जाएगा तो भाग नौ में जो है पंचायतों का वर्णन है और भाग नौ का में जो है भाग नौ का में आपका नगर पालिकाओं का वर्णन है। और नगर पालिकाएँ जो है बारहवीं अनुसूची में है और ग्यारहवीं अनुसूची में जो है आपका पंचायतों से संबंधित है। तो यहाँ पे पूछा गया प्रश्न, संविधान के तिहत्तरवें संशोधन द्वारा पंचायतों को निर्दिष्ट किए जाने वाले कार्य निम्नलिखित में वर्णित हैं, तो ग्यारहवीं अनुसूची में वर्णित हैं। वो यदि पूछा जाए वहीं पे नगर पालिकाओं को निर्दिष्ट किए जाने वाले कार्य किस अनुसूची में है, तो आपका बारहवीं अनुसूची तब जो है सही होता। और इसमें विषय पूछे जाते हैं तो पंचायतों को जो है आपको पता होगा उनतीस विषय दिए गए हैं और जो नगर पालिका है उनको अठारह विषय दिए गए हैं। तो यहाँ पे ये ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यदि सरकार राज्यसभा में पराजित हो जाए तो क्या होता है? तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं इसका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे डी ऑप्शन, उपयुक्त में से कुछ नहीं होगा। यदि सरकार जो है राज्यसभा में पराजित हो जाए तो सरकार के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, क्योंकि देखा जाए अनुच्छेद अनुच्छेद पचहत्तर तीन में वर्णन है कि सरकार लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। ये प्रश्न भी पूछा गया है, सरकार यानी कि सरकार जो है या मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है, तो वह लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, ना कि राज्यसभा के प्रति। तो सरकार यदि राज्यसभा में पराजित भी हो जाए तो आपका यहाँ पे कुछ नहीं होगा, यानी कि प्रधानमंत्री अपना त्यागपत्र देता है नहीं, संसद भंग हो जाती है नहीं, राष्ट्रपति शासन लागू होता है नहीं, यानी कि डी ऑप्शन सही होगा, उपयुक्त में से कुछ नहीं होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है? ध्यान दीजिएगा, पूछा है क्या आवश्यक नहीं है।
तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं इसका सही आंसर होगा बी ऑप्शन, पढ़ा लिखा हो ऐसा जो है कहीं वर्णन नहीं है उसकी योग्यता में। तो बाकी जो है राष्ट्रपति की आयु 35 वर्ष पूरी हो चुकी हो, यानी कि कोई व्यक्ति राष्ट्रपति यदि बनना चाहता है तो उसकी आयु यानी कि उम्र कितनी होनी चाहिए, 35 वर्ष पूरी होनी चाहिए। लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए वह अर्हित हो और भारत का नागरिक हो, ये सभी योग्यताएं होना चाहिए भारत के राष्ट्रपति उम्मीदवार के लिए। लेकिन पढ़ा लिखा हो ऐसी कोई भी जो है आपकी आवश्यकता नहीं है भारत के राष्ट्रपति के लिए। तो बी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन एक सुमेलित नहीं है? तो एक तरफ दिया गया यहाँ पे संविधान का भाग, दूसरी तरफ दिया गया विषय, सुमेलित नहीं है पूछा गया है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं भाग दो, भाग दो में आपका क्या है, तो नागरिकता है, बिल्कुल सही है। बी ऑप्शन भाग तीन में मूल अधिकार है, ये भी सही है। नागरिकता यदि अनुच्छेद दिया जाए, अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह के बीच जो है नागरिकता का वर्णन है। और भाग तीन में मूल अधिकार है जो कि बारह अनुच्छेद बारह से पैंतीस के बीच जो है मूल अधिकारों का वर्णन है। और भाग चार में है राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ये भी आपका सही है। नीति निर्देशक तत्वों को देखा जाए तो अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक जो है नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन है इसमें। भाग चार, भाग चार दिया गया मूल कर्तव्य, तो यहाँ पे जो है ये आपका गलत हो जाएगा। मूल कर्तव्य को भाग चार में नहीं बल्कि भाग चार ए में जोड़ा गया है, भाग चार ए में जोड़ा गया और आर्टिकल 51 ए में जो है मूल कर्तव्य को शामिल किया गया। कब शामिल किया गया था? तो इसे बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 में सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर जो मूल कर्तव्य को भारतीय संविधान में सम्मिलित किया गया था। तो याद रखिएगा यहाँ पे कि डी ऑप्शन आपका यहाँ पे सुमेलित नहीं है, बाकी सभी सुमेलित हैं। अगला प्रश्न है, लोकसभा के लिए चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितना होना चाहिए? तो लोकसभा के लिए पूछा गया है, तो कम से कम जो उम्र होना चाहिए 25 वर्ष होना चाहिए। सी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। और राज्यसभा निर्वाचित होने के लिए कम से कम उम्र कितना होना चाहिए? 30 वर्ष होना चाहिए और राष्ट्रपति के लिए 35 वर्ष। तो तीनों ही पूछा जाता है, याद रखिएगा। यहाँ पे लोकसभा के लिए पूछा गया, लोकसभा या विधानसभा दोनों के लिए 25 वर्ष है। अगला क्वेश्चन है, न्यूटन का पहला नियम किसके रूप में भी यह जाना जाता है? तो न्यूटन का पहला नियम जड़त्व का नियम के रूप में भी जाना जाता है। पहला नियम न्यूटन का क्या है? तो न्यूटन के पहले नियम के अनुसार देखा जाए तो यदि कोई वस्तु विरामावस्था अथवा गतिज अवस्था में है तो तब तक वह उसी अवस्था में रहेगी जब तक उस पर कोई बाहरी बल या बाह्य बल कार्यरत न हो, और इसे ही हम जड़त्व का नियम भी कहते हैं। तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, प्रति सेकंड होने वाले दोलनों की संख्या को क्या कहते हैं? तो यह कहलाता है आवृत्ति। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रति सेकंड होने वाले दोलनों या कंपनों की संख्या को आवृत्ति यानी कि फ्रीक्वेंसी कहते हैं। और आवृत्ति का मात्रक जो होता है वो होता है कंपन पर सेकेंड, कंपन पर सेकेंड होता है या हर्टज भी होता है आवृत्ति का मात्रक। तो कोई भी ये दिया रहे आपका, तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, न्यूलैंड्स के अष्टक नियम के अनुसार निम्नलिखित में से किसमें सोडियम के समान गुण होते हैं? तो ये हो जाएगा आपका लिथियम, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। न्यूलैंड्स के अष्टक नियम के अनुसार तत्वों को उनके परमाणु द्रव्यमान के क्रम में व्यवस्थित करने पर प्रत्येक आठवें तत्व का गुणधर्म वह पहले तत्व के गुणधर्म के समान होता है। और न्यूलैंड्स के अष्टक में लिथियम और सोडियम, लिथियम और सोडियम के गुणधर्म वह समान है। इसी तरह जो है बेरिलियम और मैग्नीशियम में भी अधिक समानता पाई जाती है, इन दोनों में भी समानता पाई जाती है। तो यहाँ पे सोडियम के समान गुण धर्म पूछा गया तो लिथियम से हो जाएगा डी ऑप्शन। अगला प्रश्न है, दूध में पाया जाने वाला मुख्य प्रोटीन कौन सा है? तो दूध में जो पाया जाने वाला मुख्य प्रोटीन है वह है कैसीन, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे दूध में कैसीन नामक प्रोटीन उपस्थित होता है और इसी प्रोटीन के कारण दूध जो है वो आपका सफ़ेद रंग का होता है। गाय के दूध जो हल्के पीले रंग का होता है, किस कारण होता है? तो गाय के दूध में कैरोटीन पाया जाता है, कैरोटीन, जिसके कारण हल्के पीले रंग का होता है गाय का दूध। तो यहाँ पे जो है आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अंतिम प्रश्न है, बेरी बेरी रोग निम्नलिखित में से किसकी कमी के कारण होता है? तो बेरी बेरी रोग विटामिन बी वन की कमी के कारण होता है और विटामिन बी वन का रासायनिक नाम पूछा जाता है क्या है? तो विटामिन बी वन का रासायनिक नाम है थायमिन। यहाँ पे बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित PET EXAM के लिए घटना चक्र टोह सीरीज का तीसरा सेट। इसके पहले दो सेट अपलोड कर दिए गए हैं जीएस का, तो जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, आपको वहां से दोनों वीडियो मिल जाएंगे। साथ में करेंट अफेयर्स का भी वीडियो अपलोड किया गया PET EXAM के लिए, तो उसे भी आप देख सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।